इस tutorial में हम ये इंटरेस्टिंग सम सॉल्व करेंगे which says the diameter of the moon is approximately one fourth of the diameter of earth. कहने का मतलब कि मून का जो diameter है, ये मान लो मून बनाया मैंने, ठीक है, इसका जो diameter है वो अर्थ के diameter का वन फोर्थ है। अब अर्थ का diameter कितना ये हमें नहीं गिवन, ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि अर्थ के diameter को मान लेते हैं कि ये मान लो डी है, ठीक है। देखो अर्थ जो है स्फेरिकल होती है, बॉल शेप की, जैसे ये कंचा है, ठीक है, इसी शेप की है अर्थ। तो इसका जो diameter है उसको मैंने मान लिया डी। अब वो कहता है कि मून का diameter अर्थ के diameter का वन फोर्थ है, तो यानी कि मून का diameter कितना हो जाएगा, डी बाय फोर, ठीक है। अगर इसको डी माना है तो ये डी बाय फोर हो जाएगा। चलो पहला पार्ट कवर हुआ। What fraction of the volume of the earth is the volume of the moon. अब हमें ये फाइंड आउट करना है कि मून की वॉल्यूम जो है वो अर्थ की वॉल्यूम का कितना फ्रैक्शन बनती है। देखो इसके लिए हम एक छोटा सा कॉन्सेप्ट पहले समझ लेते हैं। अब आप यूँ समझो इसको कि ये मान लो मेरे पास कोई भी एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, कोई भी एक ऑब्जेक्ट है, इसको मैं इक्वल थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। अब इसमें से अगर मैं सिर्फ और सिर्फ इसका पहला वाला पार्ट उठाऊं, ठीक है, सिर्फ पहला पार्ट उठाऊं, तो मैंने क्या किया, मैंने एक पार्ट उठाया आउट ऑफ थ्री, राइट। तो मैंने एक पार्ट उठाया तीन पार्ट में से, तो ये टोटल का कितना हो गया, वन बाय थ्री। कहने का मतलब कि ये जो एक अकेला ऑब्जेक्ट है ये पूरे ऑब्जेक्ट का वन थर्ड है। तो ये कितना फ्रैक्शन हो गया, वन थर्ड, ठीक है, क्योंकि वन बाय थ्री ये हो जाएगा, वन बाय थ्री ये हो जाएगा और वन बाय थ्री ये हो जाएगा, और तीनों को जब मैं ऐड करूंगा तो मुझे वापस से पूरा ऑब्जेक्ट यानी कि वन मिल जाएगा। This plus this plus this करूंगा तो फिर से मुझे वन मिल जाएगा, ठीक है। अब मुझे ये फाइंड आउट करना है कि ये मून है अगर मान लो, ठीक है, ये मेरे पास मून है और ये मान लो अर्थ है, तो अर्थ का मैं कितना पोर्शन निकालूं कि वो मून के बराबर हो जाए। अर्थ में से मैं अर्थ का कितना पोर्शन निकालूं, कितना फ्रैक्शन निकालूं कि वो एग्जैक्टली मून के वॉल्यूम के बराबर हो जाए। यानी कि मुझे इस तरह से काम करना है कि मुझे अर्थ की वॉल्यूम निकालनी है, जैसे ये नीचे थ्री था, ये आप मान लो कि जैसे अर्थ की वॉल्यूम है, और मुझे मून की वॉल्यूम निकालनी है, जैसे ये मैंने यहाँ पे वन लिखा, तो मून की वॉल्यूम को मैं अर्थ की वॉल्यूम से अगर डिवाइड कर दूंगा तो मुझे ये पता चल जाएगा कि मून की वॉल्यूम अर्थ की वॉल्यूम का कौन सा फ्रैक्शन है, राइट। मैं एक बार क्विकली फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ।
आप इसको मान लो अर्थ है, ठीक है, ये पूरा अर्थ है, इसमें बराबर के मैंने तीन हिस्से कर दिए और उसमें से मान लो कि एक हिस्सा ये जो है ये मून है, तो मून अर्थ का कितना हो गया वन बाय थ्री, राइट। ये जस्ट मैं आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ, ये एक्चुअल फिगर्स नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूँ। तो उसी तरीके से हमने पहले निकालना है कि अर्थ की टोटल वॉल्यूम क्या है और उससे हम मून की टोटल वॉल्यूम को डिवाइड कर देंगे और वो फिर हमें फ्रैक्शन मिल जाएगा। Assume diameter of earth, earth का डायमीटर जो है उसको मैंने डी माना है, ठीक है। तो डायमीटर ऑफ मून कितना आ जाएगा, डी डिवाइडेड बाय फोर, ठीक है। ये हमें ऑलरेडी गिवन है कि इसका डायमीटर, मून का डायमीटर अर्थ के डायमीटर का वन फोर्थ है, तो डी बाय फोर हो गया। This implies radius of earth कितना हो जाएगा, अर्थ का रेडियस हो जाएगा अर्थ के डायमीटर का हाफ, और अर्थ का डायमीटर हमने माना है डी, तो यानी कि ये हो जाएगा D by two. Similarly radius of moon कितना हो जाएगा, मून के डायमीटर का हाफ, तो यानी कि डी बाय फोर को मैं दो से डिवाइड कर दूं तो वो कितना बन जाएगा मेरे पास, डी बाय एट, ठीक है। तो ये मेरे पास रेडियस आ गया अर्थ का और ये रेडियस आ गया मेरे पास मून का। अब मुझे फ्रैक्शन निकालना है, तो फ्रैक्शन मतलब कि मुझे मून की वॉल्यूम को अर्थ की वॉल्यूम से डिवाइड करना है, ठीक है। अब मून स्फेरिकल है तो स्फीयर का, किसी भी स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है, four by three pi r cube, तो ये हो गया फोर बाय थ्री पाई, इसके आर को मैंने लिखा है आर एम, ठीक है, तो मैं इसको आर एम इसका क्यूब लिख देता हूँ, डिवाइडेड बाय अर्थ भी एक स्फीयर है तो उसका भी वॉल्यूम फोर बाय थ्री पाई, इसका रेडियस, इसके रेडियस को हमने बोला है आर ई, ठीक है, तो इसको हम आर ई क्यूब लिख देते हैं। अब four by three, four by three cut गया, पाई के साथ पाई कट गया, तो बचा गया मेरे पास this is equal to R M cube divided by R E cube, इतना ही बचा, ठीक है। अब हम इसमें आर एम की वैल्यू डालते हैं, यानी कि radius of moon. Radius of moon क्या है, डी बाई एट, तो ये हो गया डी बाई एट इसका cube divided by radius of earth हमने कितना निकाला था, D by two, D by two का क्यूब, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं। This will be equal to, इसको मैं सॉल्व करूंगा तो ये आ जाएगा D cube divided by five hundred twelve divided by, ये कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा D cube divided by two cube is eight. तो इसको मैं अब ऊपर ले जाता हूँ, तो this will be equal to D cube by five hundred twelve. तो इसकी डिवीजन को अगर मैं हटाऊंगा तो ये उल्टा हो जाएगा, ये हो जाएगा एट बाय डी क्यूब, ठीक है, ऐसे आ जाएगा मेरे पास। तो डी क्यूब के साथ तो डी क्यूब कट गया, तो एट बाय फाइव हंड्रेड ट्वेल्व हो गया मेरे पास वन बाय सिक्सटी फोर। तो ये ही हमारी फ्रैक्शन है, यानी कि मून का वॉल्यूम अर्थ के वॉल्यूम का वन बाय सिक्सटी फोर टाइम्स है। दूसरी तरह से आप ये भी कह सकते हो कि अर्थ का वॉल्यूम, अर्थ का वॉल्यूम जो है वो मून के वॉल्यूम का सिक्सटी फोर टाइम्स है। अब हमने नीचे अर्थ की वॉल्यूम ली थी और ऊपर हमने मून की वॉल्यूम ली थी, तो यानी कि मून का वॉल्यूम अर्थ के वॉल्यूम का वन बाय सिक्सटी फोर टाइम्स है। So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.